कैसे हैं आप सब लोग उमीद करते हूं आप सब खायदियस से होंगे आज जो रेसिपी में आपके ताद शेयर कर रहे हूं वो है चिकन मंचूरियन की यह बहुत ही जबदस्त और इजी रेसिपी है आप इसे घर में ज़रूर ड्राइ कीजिएगा तो चलिए रेसिपी को स्ट करते हैं मैंने यहां लिया है 200 ग्राम पॉनलेस चिकन क्यूब में कट क्या हुआ यह देखें एक अदर अंडा लेंगे टू टेविल स्पून कॉन फ्लार लिया है और स्पाइसिस में लिया है नमक लिया है मैंने टू टेस्ट वन टीस्पून पेपरिका पाउडर और वन टी सकते हैं और अगर चाहें तो आप इसे फॉरन भी पूप कर सकते हैं मैं यहां एक चीज़ मिस कर गई थी इसके अंदर मैंने जो है वह वन टीस्पून अधक लहसन का पेस्ट भी एड़ किया था जो के मुझे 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 मिस हो गया था बदब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दस से पंदा मिट के लिए रख देंगे तब तक हम आपको ग्रेवी के इंग्रीटिन्स बताते हैं ग्रेवी की बनाने के लिए मैंने यहां लिया है वन टीस्पून लहसन का पेस्ट हाफ कप कैचप लेंगे तू टेबिल स्पून कॉन फरार यूस करेंगे ग्र चिकन फ्राइ करने है जिसके गली में गर्म रख चुकी हूँ तेल की कॉन्टिति हमें चाहिए चाहिए soaking cup को हमें deep fry करना है medium to low heat पर हम जो है वह तेल को गर्म करेंगे त्पील तो यह जैसे ही गर्म होगा हम इसमें मैंने रेट के लिए oven chicken इट करेंगे तो अब हम इसमें वन बाइर वह चिकनेयर करेंगे ताके यह आपस में चिपकेनई और इन्हे गॉलडण फ्राय करेंगे बहुत ज़्यादा नहीं देना है यह देखे ना खुब्सूरस सा कलर देना है जैसे ही यह गोल्डन फ्राय होगी हम इने निकाल लेंगे और टीशु पेपर पर रखेंगे ताकि इसका एक्स्ट्र आइल यह वो टीशु पेपर में जर्जब हो जाए तो यह देखिए यह हमने निकाल ली इसी तरीके से हम बा भी त्यार करेंगे सेम पैन में जो है मैंने वन थर्ट कप ओईल लिया है ओईल यह सही गर्भ होगा हम इसमें एड कर देंगे लेसन का पेस्ट आप लेसन के पेस्ट अगर यूज करना नहीं चाहें तो आप चौप किया हुआ लेसन भी यूज कर सकते हैं इसे अच्छा सा रेसीपी तयार होती है बनकर और भहुत ही इसी रेसेपी है इसको हुआ एकसे दो इंट के लिए हम अच्छे से कुप करेंगे और साथ हम इसमें एड कर देंगे स्पाइसिस है साथ हम आप से में एड़ करेंगए वन टेबिल स्पूँन सौया स्थ वन टेबिल इस्पून चिली सॉस और विन तेबिल इस्पून विनेगर और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और एक साथ हुप करेंगे अब मैं यहां यूज कर रही हूँ 1 tablespoon chicken powder आप चाहें तो आप chicken cube भी यूप कर सकते हैं और चाहें तो skip भी कर सकते हैं अब हम इसमें ketchup add करेंगे और इसे अच्छे से mix करेंगे mix करने के बाद अब मैं इसमें add कर दूँगी एक कप पानी और इसे हलका boil आने तक cook करूँगी water और उसे अच्छे से mix करके एक paste बना लेंगे और अब हम इसे आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी gravy में add करेंगे और हमें जितनी थिक gravy चाहिए हम उतने ही हम इसमें corn flour add करेंगे यह देखिए हमें इतनी थिक gravy चाहिए तो हमने थोड़ा कम add किया है तो अगर आप ज़्यादा gravy बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा add किजिएगा मैंने इसमें से corn flour बचा लिया है corn flour का जो mixture था वो मैंने बचा लिया अब इसमें हलका सा boil आने के बाद हम इसमें डालनेंगे fry के हुए chicken और इसे अच्छे से mix करेंगे देखा यह आप किती जल्दी रेसिपी यह तयार होती है तो अब जो है मैं इसे lid लगा कर तकरीवन दो से तीन मिन्ट के लिए cook करूँगी तकरीवन तीन मिन्ट हो चुके हैं तो अब जो है मैं आप से आपको dish out करकर दिखाते हूं यह देखे ग्रेवी आपको ज़्यादा थिक चाहिए ज़्यादा थिन चाहिए इसके हिसाब से जो आप इसमें confident कीजिएगा यह हमारा chicken manchurian ready है अब जो है मैं इस पर तब तके लिया लाफे